आज के टाइम में लोग लैपटॉप या गेमिंग पीसी तो खरीद लेते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि इसमें गेम्स कहां से और कैसे डाउनलोड करें। और वो लोग गूगल सर्च करके गेम्स डाउनलोड कर लेते हैं, पर वो गेम फाइल एक वायरस होता है जो उनके डिवाइस को खराब कर देता है और फिर टेंशन, डिप्रेशन और फ्रस्ट्रेशन आपको सर्विस सेंटर ले जाती है। वेट, ऐसा करने की जरूरत क्या है? क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको सेफ एंड सिक्योर वेबसाइट्स और उनके सॉफ्टवेयर बताऊंगा जिसके जरिए आप सभी गेम्स को फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। और हां, ये 100% सिक्योर है। तो पीसी पर आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना है और यहां सर्च कर लो एपिक गेम्स या एपिक लॉन्चर करके। फर्स्ट ऑप्शन मिल जाएगा store.epicgames.com। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से चाहो तो वहां से चेकआउट कर सकते हो। यस, यहां इसने डाउनलोड का ऑप्शन दे दिया है, चाहो तो वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकता हूं, लेकिन एपिक गेम्स का जो ऑफिशियल लॉन्चर है आपको पहले उसे डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद इसे इंस्टॉल कर लेना। मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोड और इंस्टॉल है तो मैं उस पर आपको दिखा देता हूं। लॉन्चर ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जहां ये साइन इन करने को कह रहा है। मर्जी है आपकी, चाहो कर सकते हो, अदरवाइज साइन इन लेटर भी कर सकते हो, बट गेम्स डाउनलोड करने के लिए आपको साइन इन जरूर करना पड़ेगा, इसका ध्यान रखना। ओके, अब यहां से स्टोर पर आ जाओ और ब्राउज पर जाओ, यहां से स्क्रॉल करो और नीचे प्राइस का ऑप्शन मिलेगा राइट साइड में, इसको ओपन करो, यहां फ्री सिलेक्ट कर लो। अब आपके सामने सारी फ्री गेम्स आ जाएंगी। देख रहे हो PUBG battle ground free में मिल रही है, पीसी गेम है, और पैरागन, इसके अलावा बहुत सारी गेम है। मतलब इतनी सारी गेम्स फ्री में मिल रही हैं तो टेंशन वाली बात नहीं, और सिक्योर है तो आप डाउनलोड कर सकते हो। सेकंड वेबसाइट या कह लो सॉफ्टवेयर है जिसपे आपको अगेन गूगल पर जाना है और सर्च करना है स्टीम। फर्स्ट पेज पर रिजल्ट मिलेगा, welcome to Steam, store.steampowered.com website है, इसको ओपन कर लो। एंड फिर यहाँ इंस्टॉल स्टीम का ऑप्शन मिलेगा, इसको सिलेक्ट कर लो और इंस्टॉल स्टीम। स्टीम भी बेसिकली एक तरह का लॉन्चर ही है या कह सकते हो एक सॉफ्टवेयर है जिसके जरिए आप सारी गेम्स अगेन फ्री में खेल सकते हो। ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस ये मुझे दिखा रहा है, लेकिन आपसे ये अकाउंट क्रिएट करने को कहेगा तो पहले अकाउंट क्रिएट करना, या अगर ऑलरेडी अकाउंट है तो लॉगिन करना। आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, then आपको कैटेगरीज पर जाना है, या अगर ये इंटरफेस नहीं आ रहा है तो सबसे पहले स्टोर पर जाओ और यहां से फीचर को सिलेक्ट कर लो, then categories पर जाओ और यहां ऑप्शन मिल जाएगा फ्री टू प्ले, इसे ओपन कर लो। As compare to Epic Games launcher यहां आपको ज्यादा गेम्स मिल जाएंगी खेलने के लिए जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होंगी, कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा। अभी देखो Apex Legend, Dota 2, Counter Strike Global Offensive, War Thunder, PUBG, Battleground, Destiny 2, बहुत सारी गेम्स है यार, मस्ती करो, टेंशन वाली बात नहीं है। और इसके अलावा अगर आप लोग मोबाइल गेम्स को कैसे पीसी में खेलना है ये जानना चाहते हो तो इस पर एक सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो चैनल पर बना दूंगा, या बना दी होगी तो आई बटन में लिंक कर दूंगा, जाकर देख लेना। तो चलो, मुझे बताने थे आपको वो तरीके जिसके जरिए आप लोग फ्री में पीसी गेम्स को डाउनलोड करोगे, वो भी सेफ एंड सिक्योर तरीके से, और आपके पीसी या लैपटॉप पर कोई रिस्क ना हो, वायरस वायरस ना आ जाए, वो मैंने आपको बता दिया। बाकी मिलूंगा आपसे और किसी अच्छे से इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।